नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल बैंकिंग नॉलेज में। इस वीडियो में जानेंगे Axis bank और HDFC bank के बारे में। यदि आप Axis bank या फिर HDFC bank में पहले से अकाउंट ओपन कर लिए हैं तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। आपको इस वीडियो में दोनों बैंकों के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी कि किनकी सर्विस कितनी बेहतर है, कौन अपने कस्टमर से अधिक चार्ज लेते हैं और कौन अपने कस्टमर से कम चार्ज लेते हैं। जब आप जो इसका ATM card यूज करते होंगे तो आपको इसके लिए कितना चार्ज पे करना होता है जो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाता है। तो आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी, तो वीडियो के अंत तक बने रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बैंकिंग से जुड़ी आपको आगे भी जानकारी मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Axis bank की बात कर लिया जाए तो Axis bank में कई प्रकार के अकाउंट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन आपको इस वीडियो में दोनों बैंकों के द्वारा रेगुलर सेविंग अकाउंट के बारे में जानकारी मिलेगी। यदि आप इसका रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन कीजिएगा तो आप इसका अकाउंट ऑनलाइन भी ओपन कर सकते हैं और आप इसका अकाउंट बाय ब्रांच भी ओपन कर सकते हैं। जब आप इसका अकाउंट ब्रांच से ओपन कीजिएगा तो फिर आपको इसके ऊपर कुछ बैलेंस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। यदि आप अर्बन क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको इसके ऊपर दस हज़ार रुपये का रिक्वायरमेंट पड़ेगा जब आप इसमें अकाउंट ओपन कीजिएगा। वहीं यदि आप रूरल क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको इसका अकाउंट पाँच हज़ार रुपये का रिक्वायरमेंट पड़ेगा अकाउंट ओपनिंग के लिए। वहीं HDFC bank की बात कर लिया जाए, यदि आप ब्रांच से अकाउंट ओपन कीजिएगा तो फिर आपको इसके लिए, यदि आप अर्बन क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको दस हज़ार रुपये का साथ आपको इसका अकाउंट ओपन किया जाएगा। वही यदि आप रूरल क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको इसका अकाउंट पाँच हज़ार रुपये के साथ अकाउंट ओपन किया जाएगा। वहीं यदि आप इसमें अकाउंट ओपन कर लीजिएगा तो फिर आपको इसका अकाउंट मेंटेनेंस भी करना होता है। तो अकाउंट मेंटेनेंस के लिए यदि आप अर्बन क्षेत्र से आते हैं तो फिर Axis bank का अकाउंट अकाउंट जो है वो आप दस हज़ार रुपये के साथ मेंटेनेंस करना होगा। वहीं यदि आप रूरल क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको इसका अकाउंट पाँच हज़ार रुपये के साथ मेंटेनेंस करना होगा। वहीं यदि HDFC bank की बात कर लिया जाए, HDFC bank में यदि आप अकाउंट ओपन किएगा तो फिर आपको इसका अकाउंट दस हज़ार रुपये के साथ मेंटेनेंस करना होगा यदि आप अर्बन क्षेत्र से आते हैं। यदि आप रूरल क्षेत्र से आते हैं तो फिर आपको इसका अकाउंट पाँच हज़ार रुपये के साथ मेंटेनेंस करना होगा। यदि आपके अकाउंट में ये बैलेंस नहीं हुआ तो फिर आपको इसके ऊपर कुछ चार्ज देखने को मिलेगा, वो आपको नॉन मेंटेनेंस चार्ज के रूप में देखने को मिलेगा। यदि आप इसका अकाउंट मेंटेनेंस नहीं कर पाइएगा तो फिर आपको इसके ऊपर कुछ चार्ज लगेगा। यदि HDFC bank की बात कर लिया जाए तो आपको इसके ऊपर डेढ़ सौ रुपये का चार्ज लगेगा, वो नॉन मेंटेनेंस चार्ज के रूप में यदि आप इसका अकाउंट मेंटेनेंस नहीं कर पाइएगा तो। वहीं Axis bank की बात कर लिया जाए, यदि आप इसका अकाउंट मेंटेनेंस नहीं कर पाइएगा तो फिर आपको इसके ऊपर एक सौ रुपये का चार्ज देखने को मिलेगा, वो नॉन मेंटेनेंस चार्ज के रूप में आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा। वहीं बात कर ले इंटरेस्ट रेट की, तो आपको इनके साथ इंटरेस्ट रेट जो देखने को मिलेगी वो 3.5% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगी दोनों बैंकों के द्वारा जब आप इसमें अकाउंट ओपन कर लीजिएगा तो। चलिए बात कर लेते हैं अकाउंट फैसिलिटी की। जब आप इसमें अकाउंट ओपन कीजिएगा तो आपको इसके साथ ATM card, chequebook, mobile banking, internet banking और एसएमएस अलर्ट।
ये सारी फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं ATM card के बारे में। यदि आप ATM card लीजिएगा Axis bank का तो फिर आपको इसके ऊपर कुछ चार्ज देना होगा। जब आप आपको उसके ऊपर दो सौ रुपया प्लस टैक्स देना होगा वो ATM card जारी करने के लिए फर्स्ट टाइम। वहीं यदि आप उस ATM card को कंटिन्यू यूज करते रहिएगा और अगले साल जो आपको इसके ऊपर चार्ज लेगा एक साल के बाद, तो फिर आपको उसके ऊपर दो सौ रुपया प्लस टैक्स आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा वो ATM का कार्ड चार्ज के रूप में। यदि आपका ATM card मान लीजिए कहीं गुम हो गया हो या फिर खो गया या फिर आपका ATM कार्ड काम ना करे, जब आप Axis bank का दूसरा ATM card मंगवाइएगा अपने मोबाइल बैंकिंग या फिर इंटरनेट बैंकिंग से या फिर आप अपने बाय ब्रांच में जा करके, तो फिर आपको उसके ऊपर भी कुछ चार्ज देना होगा। वो आपको रिप्लेसमेंट चार्ज के रूप में दो सौ रुपया प्लस टैक्स आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा, तभी आपके अकाउंट एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा Axis bank के द्वारा। वहीं बात कर लिया जाए HDFC bank के बारे में, जब आप इसका ATM card first time लीजिएगा तो आपको उसके ऊपर दो सौ रुपये का चार्ज देना होगा, वो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा ATM card जारी करने के चार्ज के रूप में। वहीं अब आप उस ATM card को कंटिन्यू यूज करते रहिएगा, जब आप उस ATM कार्ड को एक साल कंटिन्यू यूज कीजिएगा, जो अगले साल आपको उसके ऊपर चार्ज लेगा, फिर आपको दो सौ रुपये का चार्ज देना होगा उस ATM कार्ड को कंटिन्यू यूज करते रहने के रूप में, वो आपको ATM चार्ज के रूप में ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा। वहीं यदि आपका ATM कार्ड कहीं गुम हो गया या फिर खो गया खो गया हो, आप जब उस ATM कार्ड को दोबारा मंगवाइएगा तो आपको रिप्लेसमेंट चार्ज के रूप में फिर से आपके अकाउंट से दो सौ रुपया प्लस जीएसटी आपके अकाउंट से काट लेगा HDFC bank, तभी आपका वो ATM card आपके एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। तो आपको इस प्रकार की सर्विस देखने को मिलेगी HDFC bank और Axis bank के बारे में। वहीं यदि चेकबुक की बात कर लिया जाए तो जब आप Axis bank का चेकबुक लीजिएगा तो आपको इसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं लगे, नहीं लगेगा जब आप इसका फर्स्ट टाइम चेकबुक जारी कीजिएगा तो। वहीं यदि यदि आप चेकबुक सेकेंड टाइम इसका जारी कीजिएगा तो आपको उसके ऊपर कुछ चार्ज देखने को मिलेगा। जब आप Axis bank का सेकेंड टाइम चेकबुक जारी कीजिएगा तो आपको उसके ऊपर दो रुपया प्रत्येक चेकबुक के हिसाब से चार्ज देना होगा। अर्थात मान लीजिए आप दस पेज का चेकबुक जारी किए तो आपको उसके ऊपर बीस रुपये का चार्ज देना होगा उस चेकबुक को जारी करने के लिए। वहीं HDFC bank की बात कर लिया जाए तो आप जब इसका फर्स्ट टाइम चेकबुक लीजिएगा तो आपको इसके ऊपर भी कोई भी चार्ज नहीं देना होगा, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा पच्चीस पेज का चेकबुक। वहीं यदि आप सेकेंड टाइम इसका चेकबुक लीजिएगा पच्चीस पेज का तो फिर आपको इसके ऊपर पचहत्तर रुपये का चार्ज देखने को मिल जाएगा जब आप इसका चेकबुक सेकेंड टाइम मंगवाइएगा तो। कर ले एसएमएस के बारे में, जब आप अपने अकाउंट के साथ कोई भी लेन देन कीजिएगा तो आपके मोबाइल नंबर पे जो भी एसएमएस आएगा तो Axis bank के द्वारा एसएमएस चार्ज के रूप में आपको पाँच रुपया प्रत्येक महीने आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट कर लिया जाएगा, वो एसएमएस चार्ज के रूप में। वहीं HDFC bank के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको प्रत्येक क्वार्टर अर्थात तीन महीने में पंद्रह रुपया आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाएगा, वो एसएमएस चार्ज के रूप में।
जो भी आप अपने अकाउंट में लेन देन कीजिएगा और आपके मोबाइल नंबर पर जो भी एसएमएस आएगा। तो वही बात कर ले मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग की, तो आपको दोनों बैंकों के द्वारा मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी देखने को। अब आप इसका मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग यूज कीजिएगा तो आप अपने अकाउंट का सारा डिटेल वहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे आप अपने अकाउंट का अकाउंट नंबर, आपके अकाउंट का बैलेंस, आप जो भी लेन देन किए होंगे वो सारा डिटेल वहाँ स्टेटमेंट के रूप में शो हो जाएगा। आप अपने वहाँ से कस्टमर आईडी भी चेक कर सकते हैं और अपना ATM card, यदि आपका ATM card कहीं गुम हो गया या फिर खो गया हो तो आप उसे ब्लॉक भी कर सकते हैं। और आपका ATM card एक्टिव है या फिर इनएक्टिव है तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार की सर्विस आपको देखने को मिलेगा इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग में Axis bank और HDFC bank के द्वारा। तो ये सर्विस आपको दोनों बैंकों के द्वारा देखने को मिल जाएगी। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बैंकिंग से जुड़ी आगे भी आपको इस चैनल पर जानकारी मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. धन्यवाद।